क्या आप भी गणेश जी को भोग लगाने के लिए लड्डू बनाने की सोच रहे हैं? तो आज हम स्टेप बाय स्टेप सबसे आसान तरीके से गणेश जी के लिए Shahi laddu बनाएंगे। लड्डू इतने बढ़िया बनकर तैयार होंगे कि आप एक बार नहीं बार-बार इसी तरीके से लड्डू बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम गेहूं का आटा। लड्डू बनाने के लिए हमने जो आटा लिया है वो बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है। अब हम आटे में 4 टेबलस्पून घी का मोयन डालकर आटे को और घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने आटे को और घी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और आटे को हम इस तरीके से मुट्ठी में बांध के देखेंगे तो एक लड्डू जैसा बन जाएगा। इसका मतलब है हमने आटे में जो मोयन डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब हमें आटे का डो तैयार करना है। उसके लिए यहाँ पर मैंने ये देखिए 250 एम एल दूध लिया है और दूध के ऊपर जो मलाई जमी हुई थी उसे भी मैंने दूध के साथ ले लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाएंगे और टाइट आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे। यदि आपने दूध के ऊपर से मलाई निकाल ली है तो आप दूध में अलग से मलाई ऐड कर लें। ये देखिए, इस तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाएंगे। यदि हम एक साथ दूध डाल देंगे तो आटा गीला हो जाएगा और हमें यहाँ पर टाइट आटा लगाकर तैयार करना है। ये देखिए, यहाँ पर हमने लड्डू के लिए आटा लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम तैयार आटे की मुठिया बनाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम आटे की छोटी-छोटी सी मुठिया बनाकर तैयार कर लेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए, मुठिया तो हमने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम आगे बढ़ते हैं और गैस की तरफ चलते हैं। अब हमें आटे की मुठिया को फ्राई करना है। उसके लिए यहाँ पर मैंने एक बर्तन में घी को मीडियम गरम कर लिया है। ध्यान रहे, जब हम घी में मुठिया डालें तो घी मीडियम गरम होना चाहिए। यदि हम ज़्यादा तेज़ घी में मुठिया डालेंगे तो मुठिया ऊपर से लाल हो जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। घी में मुठिया डालने के बाद में हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे और धीमी आंच पर मुठिया को दोनों तरफ से पलटाते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। यदि आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, इसमें बिल्कुल भी पैसा नहीं लगता है। आपके एक लाइक करने से और कमेंट करने से मुझे बहुत खुशी होगी और मेरी सारी मेहनत सफल हो जाएगी। और ये देखिए, यहाँ पर हमने मुठिया को अच्छे से फ्राई कर लिया है। मुठिया दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इसको उसी थाली में निकाल लेंगे जिस थाली में हमने आटा गूंथ के तैयार करा था। इसी तरीके से हम सारी मुठिया को फ्राई कर लेंगे। पहले हम मुठिया को मीडियम गरम घी में डालकर धीमी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे, जिससे मुठिया अंदर तक अच्छे से पक जाएगी। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से हमें मुठिया को फ्राई करना है।
अभी मुठिया बहुत ज़्यादा गर्म है, जब तक मुठिया ठंडी हो रही है तब तक हम इसी कढ़ाई में ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ बादाम ली है। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमने धीमी आंच पर बादाम को फ्राई किया था। अब हम काजू और पिस्ता को भी इसी तरह फ्राई करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। काजू और पिस्ता बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, इनको फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस हमें हल्का कलर चेंज होने तक ही इन्हें फ्राई करना है। इधर हमारी मुठिया भी अच्छे से ठंडी हो गई है। हाथ से फोड़ने से ही पता चल रहा है कि एकदम खस्ता मुठिया बनकर तैयार हुई है। ये देखिए, यहाँ पर हमने सारी मुठिया को अच्छे से फोड़ लिया है। अब हम एक मिक्सी जार लेंगे और मुठिया को अच्छे से पीस लेंगे। मुठिया पीसते समय हमें ध्यान रखना है, पहले मुठिया को अच्छे से ठंडा होने दें, उसके बाद ही मुठिया पीसें। ये देखिए, यहाँ पर हमने मुठिया को अच्छे से पीस लिया है और एकदम दानेदार पाउडर बनकर तैयार हुआ है। अब हम मुठिया को उसी थाली में निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने जिस कढ़ाई में मुठिया फ्राई की थी उसी कढ़ाई में हम डेढ़ सौ ग्राम मावे को एक से डेढ़ मिनट तक धीमी आंच पर अच्छे से भून लेंगे। मावा अच्छे से भुन गया है, मावे को भी हम उसी थाली में निकाल लेंगे और सारी तैयारी हो गई है। अब हम बाकी सारा सामान भी मिला लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम शक्कर बूरा, यानी जितना हमने आटा लिया था उतना ही हमने शक्कर बूरा लिया है। काजू, बादाम और पिस्ता को ये देखिए इस तरीके से मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया था, इसे भी हम मिला देंगे। अब हम इसमें थोड़े से किशमिश और आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड करेंगे। इलायची पाउडर ऐड करने से लड्डुओं में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। लड्डुओं को एकदम प्यारा सा कलर देने के लिए यहाँ पर मैंने थोड़ी सी केसर को ये देखिए इस तरीके से दूध में भिगो दिया था, इसे भी हम मिला देंगे। अब हमें सारे सामान को अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरीके से हमें लड्डुओं के मिश्रण को दोनों हाथों से मसलते हुए मिक्स करना है, कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक। ऐसा करने से जो मिश्रण है वो फिर से घी छोड़ने लगेगा। लड्डुओं में बढ़िया सी शाइन लाने के लिए यहाँ पर मैंने दो से तीन छोटे चम्मच घी मिलाया है और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सारे सामान को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम लड्डू बना लेंगे। लड्डू की साइज़ अब अपने हिसाब से छोटी या बड़ी रख सकते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए ढाई सौ ग्राम आटे में मीडियम साइज़ के सिक्सटीन लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए एक लड्डू मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। एकदम सॉफ्ट दानेदार मुंह में घुल जाने वाले लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। और आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में।